नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका अगर newborn बेबी है और उसको अगर सर्दी खांसी जुकाम वगैरह हो जाता है तो आपको ऐसा क्या करना है कि वह जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, उसको बच्चे को एक दिन में आराम महसूस हो। क्योंकि आप सभी लोग जैसा कि जानते हैं कि हम newborn बेबीज़ को ज़्यादा कोई मेडिसिन वगैरह नहीं दे सकते हैं, किसी भी प्रकार की कोई हैवी डोज वगैरह नहीं दे सकते, क्योंकि उनका भी स्टमक है या फिर जो लीवर वगैरह है वो इतना ग्रोइंग नहीं होता है कि हम उनको दे सकें। वो सारी हैवी हैवी जो दवाइयाँ हैं या जो भी आप कह लीजिए, बहुत नॉर्मल उनको लाइट दवाई दी जाती है, जैसे कि पैरासीटामोल वगैरह। ठीक है, तो हम अपने छोटे बच्चों को फिर कैसे उसकी सर्दी खांसी जुकाम वगैरह ठीक करेंगे, तो इसके लिए मैं आपको यहाँ पे कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगी जिसके थ्रू आप जो अपने बच्चों का सर्दी खांसी जुकाम बहुत ईजिली घर पे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपका अगर newborn बेबी है तो आप अपना विशेष करके ध्यान रखें, ठंडी चीज़ें बिल्कुल भी ना खाएँ, ऐसा कोई काम ना करें जिसकी वजह से आपका बच्चा बीमार हो, क्योंकि टोटली बच्चा आप पे डिपेंडेंट होता है। आप ज़्यादा इधर उधर जाएंगे, इधर उधर सब लोगों से मिलेंगे, तो कोशिश करें जो लोग बीमार हैं उनसे आप दूर रहिए, ठंडी चीज़ें को अवॉइड करिए, गैस बनाने वाली चीज़ों को कम खाइए। तो कुछ एक साल तक इस इन चीज़ों का अगर आप परहेज करेंगे तो आपका बच्चा बहुत ज़्यादा स्वस्थ और हेल्दी रहेगा। ठीक है, तो ये तो बात हो गई कि बच्चों को कैसे हम बचाएं। अब अगर बच्चे को हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए? तो बच्चे को अगर सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है तो सबसे पहला पॉइंट में कि आप बच्चों को जायफल जो होता है ना उसका यूज़ करें। जायफल का आप सिंपली बहुत ईजिली आपको मिल जाएगा, उसका आप पेस्ट बना लीजिए, पानी डाल डाल के थोड़ा सा पत्थर पे घिसते रहिए घिसते रहिए और उससे जो है ना बच्चे की चेस्ट पर और बच्चे के तलवे पर अच्छी तरीके से मसाज कर दीजिए। ये बहुत ज़्यादा जो है ना गर्म होता है, मतलब इसकी तासीर जो होती है वो गर्म होती है, तो आपके बच्चे के चेस्ट वगैरह पे लगाएंगे तो जो कफ वगैरह होगा वो ईजिली पोटी के थ्रू बह करके निकल जाता है। ठीक है, इसके अलावा अपने बच्चों के गले में जो है ना लहसुन की कलियां जो होती हैं उसकी माला बना करके बच्चे को पहनाइए। आपको चार से पाँच लहसुन ले लेना है, उसको छील लेना है और उसके बाद एक धागे में पिरो लीजिए और इतना लंबा करिए कि बच्चे के चेस्ट तक वो लगे और डायरेक्टली उसको बच्चे की स्किन से टच करा के रखिएगा, जिससे कि उसकी गर्माहट बच्चे के शरीर में जाएगी और बच्चे का जो सर्दी खांसी जुकाम है वो ईजिली ठीक हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा जो बेबी विक्स होता है वो डायरेक्टली आप बच्चे पे बिल्कुल अप्लाई ना करें, बच्चे के कपड़ों पर जो है थोड़ा बहुत लगा सकते हैं, हाथ पर बिल्कुल मत लगाइएगा, बच्चा हाथ में मुँह में वगैरह डालता है। और बच्चों के पिलो के आसपास लगा दीजिए, जिससे कि उससे की स्मेल जाएगी और बच्चे की जो नोज़ ब्लॉकिंग की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके अलावा अगर बच्चे को नोज़ ब्लॉक वगैरह होती भी है और बच्चे को दूध पीने में प्रॉब्लम होती है तो आप जो नेजो क्लियर होता है वो डाल सकते हैं। Newborn बेबीज़ को भी वही आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वो बिल्कुल सेफ़ होता है। वो आप अपने बच्चों के लिए नोज़ ब्लॉक को ओपन करने के लिए ईजिली यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप बच्चों को जो है ना स्टीम वगैरह भी दे सकते हैं, बट वो भी डॉक्टर के रिकमेंडेशन के अनुसार ही दीजिएगा। इसके अलावा आप बच्चों को नेक्स्ट पॉइंट में क्या कर सकते हैं कि अजवाइन जो होती है ना उसका धुआं कमरे में कर दीजिए, उससे क्या होगा बच्चे को गर्माहट मिलेगी और बच्चे को काफ़ी हद तक जो है ना सर्दी खांसी जुकाम से रिलीफ मिलेगा। या फिर ये तो करें ही करें, इसके साथ में आप क्या करें अजवाइन की कुछ जो एक पोटली से बना लें, मतलब हल्का सा अजवाइन को तवे पे गर्म करके उसको जो है एक हैंकी में भर लें और फिर उससे बच्चों की जो है ना चेस्ट की सिकाई करें। बट ध्यान दीजिएगा, इतना गर्म ना हो कि बच्चे की स्किन जल जाए। अपने हाथों पर लगा कर देखिए, आप सह पा रहे हैं, बिल्कुल नॉर्मल लाइट गर्म हो, तब आपको उससे सिकाई करनी है। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप देख लीजिएगा कैसे कैसे करना है, ठीक है। साथ ही साथ में आप जो है ना मस्टर्ड ऑयल जो होता है उसको भी यूज़ कर सकती हैं। तो क्या करना है, सिंपली बच्चों को जो है ना मस्टर्ड ऑयल में आपको मेथी के दाने जो होते हैं वो डालने हैं। इसके अलावा थोड़ी सी अजवाइन डाल लीजिए। इसके अलावा थोड़ी सी जो है कुछ लहसुन की कलियां डाल करके कुचल करके उनको हल्का सा जो है ना उसको पका लीजिए। और जब वो ठंडा हो जाए, हल्का गुनगुना हो, तब आप उसको ऑयल को बच्चे की चेस्ट पे मसाज कीजिए, बैक पे मसाज कीजिए, पैरों में मसाज कीजिए, हाथों पे मसाज कीजिए। बच्चों के हेड पर भी आप थोड़ी बहुत मसाज कर सकते हैं। इससे क्या होता है, बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलता है। उसके बॉडी पेन वगैरह में भी अगर हो रहा होगा तो उसमें भी रिलीफ मिलेगा और बच्चा बहुत स्वस्थली सो जाएगा और उसको सर्दी खांसी जुकाम में भी उसको बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आप अपने बच्चों के साथ में ज़रूर करें अगर आपका newborn बेबी है और उसको सर्दी खांसी जुकाम वगैरह हो गया है तो। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये जो मैंने आपको बातें बताई हैं आप अपने बच्चों के साथ में अप्लाई करें अगर आपके बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम वगैरह हो जाता है तो। लेकिन यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका अगर बच्चा newborn बेबी है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं ये सारी चीज़ें। अगर आपका बच्चा छः महीने से बड़ा है या एक साल तक का है तो भी आप इजीली इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये सारी चीज़ें आपके बच्चों के लिए सेफ़ होती हैं। तो आप इस तरीके से बच्चों को जो है सर्दी खांसी जुकाम से बचा सकते हैं, जल्द से जल्दी उसको रिकवर कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये छोटे छोटे से जो पॉइंट्स हैं वो आपके लिए हेल्पफुल रहे हों। अगर पसंद आए हो तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को SHARE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा हमारे अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसी तरीके के और यूज़फुल वीडियोज़ देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।